पिछले साल कई नाम चीन लोगों पर मीटू मॉवमेंट के चलते हैरिस्मेंट के आरोप लगे थे इस मॉवमेंट की वज़े से कई लोगों को इंडस्ट्री में काम मिलना तक बंद हो गया था इन में से एक नाम सिंगर अनुमलिक का भी था जिनने मीटू की वज़े से इंडियन आइडल 10 की जच की कुरसी छोड़नी पड़ी थी पर एक बर फिर बिना किसी सजा या प्रॉब्लम के इंडियन आइडल सीजन 11 के लिए अनुमलिक को जच चुन लिया गया है ये बात उनके खिलाफ हैरेस्मेंट के केसे लगाने वाली सिंगर्स को कुछ ज़्यादा पसंद नहीं आई पहले तो सिंगर सोना महपात्रा को कॉंटिनूसली अनुमलिक के अगेंस्ट अवाज उठाते और ट्वीट करते देखा गया था और अब सोना को सपोर्ट कर रही है एक और सिंगर नहा भसन नहा भसन ने कुछ ट्वीट किये है जिसमें उन्होंने बताया कि कैसे जब वो 21 साल की थी तो अनुमलिक ने उन्हें अनकमफर्टेबल फील करवाया और वो कैसे वहाँ से जूट बोल कर निकल गई अनुमलिक पर सिर्फ इन दोनों ने ही नई बलकी इंडस्ट्री की कई जाने माने लोगों ने हरिस्मेंट का इलजाम लगाया है अब देखना यह होगा कि इन दोनों सिंगर्स की इन कोशिशों से क्या अनुमलिक की इमिज पर कोई असर पड़ेगा या फिर वो इसी तरह अराम से इंडियन आइडल सीजन 11 भी जज करते रहेंगे